Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी यानी कि सामाजिक अध्ययन का जो नवीनतम पाठ्यक्रम आया था, उस पाठ्यक्रम के अनुसार लेवल टू में दोस्तों मॉडल पेपर आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार लेकर आया हूँ। इस मॉडल पेपर का दोस्तों आपको टेस्ट देना है। इसमें 150 प्रश्न शामिल किए गए हैं। शुरुआत के जो इक्यानवे से 150 प्रश्न तक अपन है वो सामाजिक अध्ययन के पढ़ेंगे। उसके बाद में प्रश्न संख्या एक से लेके तीस तक बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, फिर इकतीस से लेके साठ तक सामान्य हिंदी और फिर उसके बाद में इकसठ से लेके नब्बे तक अपन दोस्तों संस्कृत के तीस प्रश्न हैं वो करेंगे। ठीक है, बिल्कुल शानदार हूबहू पैटर्न के आधार पर ये प्रश्न हैं, इसलिए ध्यान से देखिएगा इनको। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और फटाफट अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो देखिए इक्यानवे से 150 प्रश्न में अपन सामाजिक अध्ययन के प्रश्नों में ये पढ़ेंगे। देखिए इक्यानवे नंबर प्रश्न है, जांगल प्रदेश की राजधानी थी। तो जांगल प्रदेश की राजधानी क्या थी दोस्तों? आप सभी को पता है जो और दोस्तों बीकानेर यानी कि उस समय जांगल प्रदेश के नाम से ही जाना जाता था बीकानेर को, और जांगल प्रदेश की राजधानी अही छतरपुर थी, जिसको वर्तमान में अपन नागौर कहते हैं। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और बीकानेर के राजा इसी जांगल प्रदेश के स्वामी होने के कारण उन्हें दोस्तों जांगलधर बादशाह कहते थे, ये भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, और जो बीकानेर का जो राज चिन्ह है उस राज चिन्ह के अंदर भी दोस्तों आपको जय जांग, जांगलधर बादशाह लिखा हुआ मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट, वायु में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु को प्रदूषित प्रदूषित करती है। वायु में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु को प्रदूषित करती है, तो इस कौन सी धातु को? तो दोस्तों वो है लेड को। तो इतना इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, लेड को। नेक्स्ट, किस जलवायु में वर्षा की अपेक्षा वाष्पीकरण अधिक होता है? किस जलवायु में वर्षा की अपेक्षा वाष्पीकरण अधिक होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों शुष्क जलवायु में। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही सही उत्तर हो जाएगा, शुष्क जलवायु में। यहाँ पर जल की कमी होती है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन यानी कि 94 नंबर प्रश्न है, पृथ्वी पर घूर्णन की गति सर्वाधिक रहती है। पृथ्वी पर घूर्णन की गति सर्वाधिक रहती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भूमध्य रेखा पर। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? देखिए स्थापना तो हुई थी इसकी 1935 में, लेकिन इसका जो राष्ट्रीयकरण है वो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट, राजस्थान के प्रत्येक जिले के सहकारी बैंक का नाम है। राजस्थान के प्रत्येक जिले के सहकारी सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 97 नंबर प्रश्न है, सूचना एवं संप्रेषण तकनीक के शिक्षा के क्षेत्र में कौन से मुख्य लक्ष्य हैं? सूचना एवं संप्रेषण तकनीक के शिक्षा के क्षेत्र में कौन से मुख्य लक्ष्य हैं? तो दोस्तों कौन से मुख्य लक्ष्य हैं? तो दोस्तों देखिए, शिक्षा एवं अनुसंधान जनित विषय सामग्री का अधिकाधिक संचार करना, वर्तमान पीढ़ी को साइबर शिक्षा एज में भलीभांति डिजिटल पुस्तकालय स्थापित करना। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट 98 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए व्यापारिक बैंक का प्रमुख कार्य है। व्यापारिक बैंक का जो प्रमुख कार्य है वो क्या है? तो वो है दोस्तों जमाया जमाएँ स्वीकार करना तथा ऋण प्रदान करना। जमाएँ स्वीकार करना तथा ऋण प्रदान करना ये व्यापारिक बैंक का है जो प्रमुख कार्य है। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए इसमें भारत में उच्चतम एवं न्यूनतम जनघनत्व कितना है? तो उच्चतम कितना है और न्यूनतम कितना है वो अपने को बताना है। तो दोस्तों देखिए उच्चतम तो है नई दिल्ली में और न्यूनतम है अरुणाचल प्रदेश में। नई दिल्ली में है दोस्तों ग्यारह हज़ार दो सौ सत्तानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में और अरुणाचल प्रदेश में है दोस्तों सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में। तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सौ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए ऋतुएँ निम्नलिखित में से किस कारण से होती हैं? ऋतुएँ निम्नलिखित में से किस कारण से होती है? तो दोस्तों वो है पृथ्वी का परिक्रमा और एक दिशा में उसके अक्ष का झुका होना। पृथ्वी का परिक्रमा और एक दिशा में उसके अक्ष का झुका होना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये आपको इसमें याद रख। निम्नलिखित में से कौन एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है? निम्नलिखित में से कौन एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए सवाना, एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए सवाना अफ्रीकी महाद्वीप में पाए जाने वाला उष्णकटिबंधीय घास स्थल है और ये जो पंपास है, स्टेपी है और ये डाउन्स है, ये तीनों दोस्तों शीतोष्ण कटिबंधीय घास के स्थल हैं। ये आपको इसमें याद रखना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एशिया का श्रेष्ठ जस्ता एवं सीसा अयस्क भंडार उपलब्ध है। तो दोस्तों ये तो सभी को पता है, ये तो दोस्तों राजस्थान में ही है। तो एशिया का श्रेष्ठ जस्ता एवं सीसा अयस्क भंडार है वो दोस्तों रामपुरा अंगूचा में है। और रामपुरा अंगूचा कहाँ पर है? तो दोस्तों ये भीलवाड़ा में है। तो यानी कि भीलवाड़ा जिले के रामपुर अंगूचा में दोस्तों एशिया का श्रेष्ठ जस्ता एवं सीसा अयस्क के भंडार उपलब्ध हैं। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। बाकी ये राजपुर दरीबा है, ठीक है, ये उदयपुर में है। जावर की खान है, ये भी उदयपुर में है, ठीक है। तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें तीन नंबर का प्रश्न है, किस उद्योग को अन्य उद्योगों की जननी वाला उद्योग कहा जाता है? किस उद्योग को अन्य उद्योगों की जननी वाला उद्योग कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है लोहा अयस्क को। एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, देश में सर्वाधिक बाजरा कहाँ उत्पादित होता है? देश में सर्वाधिक बाजरा है वो राजस्थान में उत्पादित होता है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न को सुमेलित कीजिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, झांसी का नेतृत्व है वो किया था दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई ने, लखनऊ का नेतृत्व किया था बेगम बेगम हजरत महल ने, कानपुर का नेतृत्व किया था अजीमुल्ला खां ने और जगदीशपुर का नेतृत्व किया था कुंवर सिंह ने। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच, सॉरी एक दो तीन चार, यानी कि एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 106 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, यह कथन हम भारत को या तो आज़ाद करेंगे या आज़ादी के प्रयास में दिवंगत होंगे, किससे जुड़ा है बताइए। हम भारत को या तो आज़ाद करेंगे या आज़ादी के प्रयास में दिवंगत होंगे, ये किससे जुड़ा है? तो दोस्तों ये जुड़ा है किससे? तो ये भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ा है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन है ये 8 अगस्त 1942 को प्रारंभ हुआ था, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए 107 नंबर का प्रश्न है, भारत की स्थिति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन है वो असत्य है? भारत की स्थिति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो असत्य है, वो अपने को इसमें बताना है। देखिए, भारत भूमध्य रेखा के उत्तर में 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तथा 68 डिग्री 7 मिनट से सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर तक फैला हुआ है। बिल्कुल सही है बात। भारत का विस्तार है वो पूर्व से पश्चिम 2933 किलोमीटर तथा उत्तर दक्षिण में बत्तीस चौदह किलोमीटर है, बिल्कुल सही है, यानी कि 3214 किलोमीटर है, बिल्कुल सही है। भारत की जो स्थलीय सीमा है वो 15,200 किलोमीटर है और समुद्री सीमा है वो 7516.6 किलोमीटर है, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसमें अब तीन सही हैं तो अपना इसका मतलब चौथा है वो।
रखा है, पांचवा नहीं सातवां सबसे बड़ा देश है, ठीक है, भारत है। तो इसमें पांचवा है वो गलत दे रखा है, तो अपना चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गंगा नदी के उद्गम स्थल का नाम क्या है? गंगा नदी का जो उद्गम है वो गंगोत्री हिमनद है, गंगोत्री हिमनद है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है 109 नंबर का प्रश्न, इसमें देखिए निम्न में से असंगत को पहचानिए। तो दोस्तों अपने को क्या करना है, असंगत को पहचानना है, कौन सा इसमें असंगत है। तो देखिए एक तरफ तो झील है, दूसरी तरफ स्थान है, यानी कि कौन सी झील है वो कहाँ पर स्थित है वो आपको पता होना चाहिए। देखिए असंगत अपने को बताना है, ठीक है। वुलर झील कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में, बिल्कुल सही है। लोनार झील कहाँ पर है? तो ये महाराष्ट्र में है। और कोलेरू झील है ये आंध्र प्रदेश में है। चिल्का झील उड़ीसा में है, यहाँ पर मध्य प्रदेश गलत दे रखा है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। 110 नंबर का प्रश्न है, सदाबहार वन कितने वर्षा वाले भागों में पाया जाता है? सदाबहार वन कितने वर्षा वाले भागों में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 200 सेंटीमीटर वाले भागों में। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से असंगत को पहचानिए। तो दोस्तों अपने को इसमें क्या करना है, असंगत को पहचानना है। यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा भारतीय वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, तो ये देहरादून में है। भारतीय वनस्पति उद्यान केंद्र कहाँ पर है, तो ये कोलकाता में है। पारिस्थितिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो ये बेंगलुरु में है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान है नागपुर, ये बेंगलुरु दे रखा है, ठीक है, नागपुर बेंगलुरु दे रखा है, जो कि अपना इसमें क्या दे रखा है, गलत दे रखा है। दोस्तों यहाँ पे जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अपना इसमें भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? तो दोस्तों भारतीय संविधान है ये कब लागू हुआ था, सभी को पता होगा दोस्तों, ये तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तो ये बनकर तैयार हुआ था और 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ था पूर्णतः, ठीक है। एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र में शामिल है, त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र में शामिल हैं तो दोस्तों ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, ठीक है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, ये दोस्तों त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र में शामिल होते हैं। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? तो वो है दोस्तों 25 वर्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। और ये जो 25 वर्ष है ये दोस्तों लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु है, ठीक है। और अधिकांशतः जो लोकसभा का जो सदस्य ही है वो ही प्रधानमंत्री बनता है। नेक्स्ट है अधिकांशतः, ठीक है। आगे देखिए, मौर्य मंत्री परिषद में निम्न में से कौन राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित है? यानी कि मौर्य प्रशासन में दोस्तों राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित है तो कौन करता था, उसको क्या बोलते थे? उसको बोलते थे दोस्तों समाहर्ता। क्या बोलते थे? समाहर्ता। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 116 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से किसका प्राचीन भारत के आयुर्वेद शास्त्र से संबंध नहीं है? निम्नलिखित में से किसका प्राचीन भारत के आयुर्वेद शास्त्र से संबंधित संबंध नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भास्कराचार्य। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भास्कराचार्य। चरक और सुश्रुत, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो देखिए धन्वंतरी है वो चंद्रगुप्त सेकंड के नवरत्नों में से एक थे। चरक है वो कनिष्क के राज्यवैद्य थे जिन्होंने चरक संहिता की रचना की। सुश्रुत है जिन्होंने सुश्रुत संहिता की रचना की और गुप्तकालीन आयुर्वेद विशेषज्ञ थे, ठीक है। और भास्कराचार्य है ये प्रसिद्ध खगोलज्ञ एवं गणितज्ञ थे, ठीक है। तो यहाँ पर आयुर्वेद शास्त्र से संबंधित धन्वंतरी, चरक और सुश्रुत है, लेकिन भास्कराचार्य है ये किससे संबंधित थे? तो मैंने अभी आपको बताया दोस्तों, ये प्रसिद्ध खगोलज्ञ एवं गणितज्ञ थे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए प्रश्न में क्या पूछा है कि संबंध नहीं है पूछा है, तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें 117 नंबर का प्रश्न है, भारतीय संसद के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन है वो सत्य नहीं है? तो यहाँ पर देखिए वित्त से संबंधित मामलों में संसद की मंजूरी सरकार के लिए महत्वपूर्ण नहीं होती। दोस्तों वित्त से संबंधित मामलों में संसद की मंजूरी सरकार के लिए महत्वपूर्ण होती है, यहाँ पे अपना ये नहीं है, ये गलत दे रखा है, तो अपना इसमें पहला ही ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये गलत दे रखा है, ठीक है। बाकी इसमें है तीन है वो बाकी सही है। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें न्यायपालिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? बताइए। न्यायपालिका के संबंध में निम्नलिखित में से यानी कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन है वो गलत है? तो दोस्तों देखिए यहाँ पर देखिए इसमें न्यायिक व्यवस्था नागरिकों तथा नागरिकों व सरकार के बीच पैदा होने वाले विवादों को हल करने की क्रियाविधि उपलब्ध।
इसमें एक सौ उन्नीस नंबर का प्रश्न है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार के अंतर्गत, संवैधानिक उपचारों यानी कि संवैधानिक उपचार का, का अधिकार के अंतर्गत जो अनुच्छेद बत्तीस आता है, ठीक है, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को क्या बोलते हैं? अनुच्छेद बत्तीस भी बोलते हैं। ये अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत ही आता है। और इसमें कौन सा पार्ट है वो सही है? तो दोस्तों देखिए, यदि किसी नागरिक को लगता है कि राज्य द्वारा उसके किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है तो वह अदालत में जा सकता है। इसलिए दोस्तों इसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा गया है। कौन से अनुच्छेद को? अनुच्छेद बत्तीस को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ बीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते हैं, करते थे, उसे क्या कहते थे? बताइए। वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे कहते हैं क्या? तो उसे बलि कहते थे। क्या बोलते थे? बलि कहते थे। ठीक है, बलि को संग्रहित करने वाला जो अधिकारी है वो भागदूत कहलाता था। क्या कहलाता था? याद रखना दोस्तों, भागदूत। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और एक होता था दोस्तों पालागल, पालागल है ये राजा का मित्र होता था। नेक्स्ट आगे देखिए, नीलगिरी पर्वतमाला किस राज्य में स्थित है? नीलगिरी पर्वतमाला है ये कौन से राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सुंदरवन कहा जाता है। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सुंदरवन। आगे देखिए, राजस्थान का अंतर्राष्ट्रीय सीमा, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर चार जिले जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर व गंगानगर स्थित हैं। इनमें से सर्वाधिक लंबी सीमा किस जिले की है? तो दोस्तों ये सर्वाधिक लंबी सीमा है ये चार सौ चौंसठ किलोमीटर है जैसलमेर की। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चंबल नदी का प्राचीन नाम है। तो दोस्तों चंबल नदी का जो प्राचीन नाम है वो क्या है? तो वो है दोस्तों चर्मण्वती। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में ऊंट के बीमार होने पर किस देवता की पूजा की जाती है? तो दोस्तों कौन सा देवता की पूजा की जाती है? तो दोस्तों पाबू जी को ऊँटा, ऊँटों के देवता और प्लेग रक्षक के देवता के रूप में पूजा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाबू जी। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, विश्व प्रसिद्ध अजरक प्रिंट निम्नांकित में से किस स्थान से संबंधित है? तो दोस्तों अजरक प्रिंट है ये किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये बाड़मेर से संबंधित है। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वह कौन सा अभिलेख है जो महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है?
वह कौन सा अभिलेख है जो महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति 1460 ईस्वी में, ठीक है। ये जो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति है ये महाराणा कुंभा के लेखन पर प्रकाश डालता है। मित्रों ध्यान से दीजिएगा टेस्ट, जो ये रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण मॉडल पेपर है, ठीक है। मॉडल पेपर का टेस्ट आपको पूरा देना है, तभी आपको पता लगेगा कि आपकी तैयारी कितनी है, क्या स्कोर आपका हो रहा है, कौन-कौन से प्रश्न आपको गलत हो रहे हैं, ठीक है, वो आप वो आप सही करते जाइए। आगे देखिए, स्वतंत्रता सेनानी एवं शहीद सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? सागरमल गोपा है ये जैसलमेर के निवासी थे, ठीक है। इन्होंने जैसलमेर के गुंडाराज, आज़ादी के दीवाने और रघुनाथ सिंह राम मुकदमा, ये तीन पुस्तकें लिखी थी इन्होंने, याद रखना है। आगे देखिए इसमें दोस्तों बिजोलिया किसान आंदोलन के जनक कौन थे? तो बिजोलिया किसान आंदोलन के जो जनक हैं वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों विजय सिंह पथिक। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप जिस तारीख से है वह है। राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप जिस तारीख से है वह है, तो वह कौन सा है? वो दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सामाजिक विज्ञानों के शिक्षण में बच्चों के संवेग हेतु सॉरी संवेग बहुत आसानी से उजागर होते हैं। सामाजिक विज्ञानों के शिक्षण में बच्चों के संवेग बहुत आसानी से उजागर होते हैं, शब्दों से नहीं बल्कि दृश्यों और आवाज़ों से। इसके लिए शिक्षण का कौन सा तरीका सबसे अधिक प्रभावी है? इसके लिए शिक्षण का कौन सा तरीका सबसे अधिक प्रभावी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है क्षेत्र भ्रमण और सर्वेक्षण। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 132 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, गरीबी को पढ़ाते समय कौन सी व्यूहरचना सबसे ज़्यादा उचित होगी? गरीबी को पढ़ाते समय कौन सी व्यूहरचना सबसे ज़्यादा उचित होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वाद विवाद और चर्चाओं में विद्यार्थियों को शामिल करना। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 133 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, प्रश्न उत्तर तकनीकी सामाजिक विज्ञान शिक्षण में काफ़ी प्रभावी हो सकती है क्योंकि यह किसको सुनिश्चित करती है? प्रश्न उत्तर तकनीक सामाजिक विज्ञान शिक्षण में काफ़ी प्रभावी हो सकती है क्योंकि यह किसको सुनिश्चित करती है? तो दोस्तों ये सुनिश्चित करती है किसको? शिक्षार्थियों द्वारा सक्रिय सहभागिता को। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सामाजिक विज्ञान कक्षा में अन्योन्य क्रिया पर्याय।
अन्योन्य क्रिया पर्यावरण को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपागम सबसे उपयुक्त होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें वृत्त चित्र डॉक्यूमेंट्रीज दिखाना, ठीक है, यानी कि वृत्तचित्र दिखाना। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 135 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दादूपंथी उप संप्रदाय नहीं है? तो कौन दादूपंथी उप संप्रदाय नहीं है? तो दोस्तों वो है इसमें देखिए खालसा, नाग और खाकी तीनों है, चांडाल नहीं है, ठीक है, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, महाराणा राज सिंह ने मेवाड़ के किस शासक को मुगलों के विरुद्ध आश्रय दिया था? महाराणा राज सिंह ने मेवा सॉरी मारवाड़ के किस शासक को, मेवाड़ नहीं मारवाड़, ठीक है, महाराणा राज सिंह ये मेवाड़ के शासक थे, इन्होंने मारवाड़ के किस शासक को मुगलों के विरुद्ध आश्रय दिया था? तो वो दिया था दोस्तों किसको? तो वो दिया था अजीत सिंह को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ सैंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए किस चौहान शासक ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का दूसरी द्वितीय युद्ध लड़ा था? तो दोस्तों पृथ्वीराज तृतीय ने लड़ा था मोहम्मद गोरी के साथ में, और पृथ्वीराज तृतीय की क्या हुई थी? हार हुई थी इस युद्ध में। आगे देखिए हेला ख्याल, नाम तो सुना ही होगा, हेला ख्याल लोक संगीत राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है कौन से क्षेत्र से? दौसा सवाई माधोपुर से संबंधित है ये हेला ख्याल। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए विमल शाह द्वारा निर्मित प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ स्थित है? विमल शाह द्वारा निर्मित प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है कहाँ पर? तो ये देलवाड़ा में है। तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बागड़ी बोली राजस्थान के किस भाग में बोली जाती है? अपना इसमें दक्षिण पश्चिम, तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 141 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए विक्रम संवत पंचांग के अनुसार शीतलाष्टमी किस दिन मनाई जाती है? विक्रम संवत पंचांग के अनुसार शीतलाष्टमी किस दिन मनाई जाती है? तो दोस्तों ये मनाई जाती है किस दिन? तो ये चैत्र कृष्णाष्टमी को मनाई जाती है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस राजपूत राजवंश पर बिजोलिया अभिलेख प्रकाश डालता है? निम्नलिखित में से किस राजपूत राजवंश पर बिजोलिया अभिलेख प्रकाश डालता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो डालता है दोस्तों चौहान पर। एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्रसिद्ध चित्रशाला के गढ़ राज प्रसाद में स्थित है। बताइए प्रसिद्ध चित्रशाला के गढ़ में राजा सॉरी राजप्रसाद में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बूंदी में, ठीक है। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें आ, सुमेलित करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इकतारा, इकतारा है ये दोस्तों क्या है? तो ये तत्वाद्य यंत्र है। अलगोजा है ये क्या है? अलगोजा सुशीर वाद्य यंत्र है। झांझ क्या है? तो दोस्तों बताइए झांझ क्या है? तो दोस्तों झांझ है ये घन वाद्य यंत्र है। और मादल क्या है? ये अवनद्ध वाद्य यंत्र है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें दो तीन एक चार, यानी कि एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 145 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए अपने स्वयं के वाक्यों द्वारा सीखे हुए को अभिव्यक्त करने में जहां बालक सक्षम है वहां चीज़ों के अर्थ ग्रहण करने की क्षमता है। अपने स्वयं के वाक्यों द्वारा सीखे हुए को अभिव्यक्त करने में जहां बालक सक्षम है वहां चीज़ों के अर्थ ग्रहण करने की क्षमता है। गैर औपचारिक शिक्षा से संबंधित नहीं है। नीचे दिए गए कथनों में से एक गैर औपचारिक शिक्षा से संबंधित नहीं है, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यह परीक्षोन्मुख है। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अनौपचारिक शिक्षा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? तो दोस्तों यह अचेतन अध्ययन उपलब्ध कराता है। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें भाषण जिसमें एक शिक्षक एक घटना या सामग्री पर एक व्याख्यान देता है कहलाता है। तो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है दोस्तों व्याख्या। नेक्स्ट, एक प्रकार का भाषण है जिसमें शिक्षक एक घटना या सामग्री पर एक व्याख्यान देता है। तो दोस्तों वो व्याख्या, ठीक है, व्याख्या एक प्रकार का क्या है? भाषण है। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। 150 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए उन मीडिया संसाधनों की पहचान करें जो अध्यापन अध्ययन प्रक्रिया में सहायक हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों समाचार पत्र, चित्र प्रदर्शनी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें एक नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण का काल किस अवस्था को माना गया है? प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण का काल किस अवस्था को माना गया है? अब ये जो प्रश्न अपन कर रहे हैं ये प्रश्न है वो अपन बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित कर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है बाल्यावस्था, ठीक है। आगे देखिए इसमें समायोजन शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है या मुख्य क्या कार्य क्या है? तो दोस्तों देखिए इसमें समायोजन शिक्षा का मुख्य कार्य है वो विद्यालय न आने वाले बच्चों को विद्यालय में लाना, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को मुख्य धारा में लाना, विशेष व सामान्य बच्चों को साथ साथ पढ़ने की सुविधा देना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी।
है। संचार माध्यमों का अध्ययन सूचना प्रौद्योगिकी में किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है आ, चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये सूचना संचार माध्यम है, ये अपना गलत हो जाएगा इसका, ठीक है, और ये इससे संबंधित भी नहीं है। आगे देखिए इसमें निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? विकास का सिद्धांत है वो कौन सा नहीं है? तो दोस्तों देखिए वातावरण के प्रभाव का सिद्धांत, सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, सामूहिकता का सिद्धांत, व्यक्ति भिन्नता का सिद्धांत, ठीक है, क्रमबद्धता का सिद्धांत। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए विकास मशीनी प्रक्रिया है, ये अपना इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसका। आगे देखिए निम्न में से कौन सी क्रिया बालक मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में सीखता है? निम्न में से कौन सी क्रिया बालक मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में सीखता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है करके सीखना मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की प्रमुख विशेषता है। इस अवस्था में बालक करके सीखता है, वह सरलीकरण है, इस अवस्था में बालक है वो करके सीखता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सरलीकरण, वर्गीकरण, अनुरूपीकरण तीनों है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। आगे देखिए निम्न में से वह वाद बच्चों को अपना ज्ञान स्वयं निर्माण करने का अवसर प्रदान करता है। निम्न में से कौन सा वाद बच्चों को अपना ज्ञान स्वयं निर्माण करने का अवसर प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रचनावाद। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल व कठिन है? बताइए मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की कौन सी अवस्था सबसे जटिल एवं किशोरावस्था जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन, कठिन संघर्ष और तूफानी का दौर का ये समय कहा जाता है किशोरावस्था को। आगे देखिए मस्तिष्क मापन का तात्पर्य है, तो दोस्तों मस्तिष्क मापन का जो तात्पर्य है वो है बोधात्मक को बढ़ाने की तकनीक, बोधात्मक को बढ़ाने की तकनीक। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें नौ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक किस विचारक द्वारा किया गया? बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जॉन ड्यूवी के द्वारा। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए, हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए तो दोस्तों मंदबुद्धि बालक को दी जानी चाहिए। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इनमें से कौन सी आउटपुट डिवाइस है? तो इनमें से कौन सी आउटपुट डिवाइस है? तो वो है दोस्तों मॉनिटर। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए उपलब्धि अभिप्रेरणा है, तो उपलब्धि अभिप्रेरणा है वो क्या है?
तो दोस्तों चुनौतीपूर्ण कार्य करने में डटे रहने की प्रवृत्ति है, ये उपलब्धि अभिप्रेरणा है वो कहलाती है। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से कौन सा बालकों के अधिगम एवं विकास में सबसे अधिक योगदान देता है? निम्न में से कौन सा बालक यानी कि बालकों के अधिगम एवं विकास में सबसे अधिक योगदान देता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें परिवार, समवयस्क समूह है और अध्यापक। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, एक अध्यापक को निम्न में से किस कथन से सहमत होना चाहिए? तो कौन से कथन से सहमत होना चाहिए? चार कथन आपके सामने दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए, बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए जाएगा। पंद्रह नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का बालकों का अधिकार जो 2009 है उसके अंतर्गत किसी भी अध्यापक को निम्न में से किस कार्य के लिए नहीं लगाया जा सकता है? किस कार्य के लिए नहीं लगाया जा सकता? तो दोस्तों वो है पल्स पोलियो कार्यक्रम में है, वो नहीं लगाया जा सकता। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आगे देखिए अपना इसमें सोलह नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान मौलिकता अनुसंधान से भिन्न है क्योंकि यह है क्रियात्मक अनुसंधान मौलिक अनुसंधान से भिन्न है क्योंकि यह क्योंकि यह अध्यापकों, शिक्षक, प्रबंधकों एवं प्रशासकों द्वारा किया जाता है। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान में इसमें देखिए क्रियात्मक अनुसंधान में क्या आएगा? तो दोस्तों देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान वह अनुसंधान है जिसे शैक्षणिक कार्यकर्ता अपने कार्यों में सुधार लाने हेतु करते हैं। इसकी एक सुनिश्चित विशेषता है कि उसे अध्यापक, प्रधानाचार्य, पर्यवेक्षक एवं निर्देशन कार्यकर्तागण अपनी दिन प्रतिदिन की समस्याओं को हल करने एवं कार्य प्रणाली में सुधार लाने हेतु करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण समस्याओं के कारणों पर आधारित है। ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं। बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं। तो दोस्तों छः से दस वर्ष की जो अवस्था है वो बाल्यावस्था के अंतर्गत शामिल होती है। ठीक है, तो इसमें देखिए विद्यालय इसका राइट आंसर।
है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अपने सीखने का स्वयं अनुवीक्षण करने की योग्यता है। तो अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से कौन सा विकार मानसिक सॉरी निम्न में से कौन सा विकार कौन सा मानसिक विकार है, ठीक है, यानी कि कौन सा विकार मानसिक विकार के विकल्प को नहीं दर्शाता, कौन सा विकार मानसिक विकार के विकल्प को नहीं दर्शाता। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, देखिए संबंध को छोड़कर अन्य सभी जो विकल्प हैं वो मानसिक विकार के लक्षण दर्शाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए थॉर्नडाइक के व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार है, थॉर्नडाइक के व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार है, तो दोस्तों क्या है वो, तो वो है रचनात्मकता और मौलिकता। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्रेरणा का वही संबंध उपलब्धि से है जो अधिगम का किससे है, प्रेरणा का वही संबंध उपलब्धि से है जो अधिगम का किससे है, तो दोस्तों वो अधिगम का बोध से। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेईस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एक जुड़वा भाइयों में से एक को सामाजिक आर्थिक रूप से धनाढ्य परिवार द्वारा गोद लिया जाता है और दूसरे को निर्धन परिवार द्वारा एक वर्ष बाद उसके बुद्धि लब्धांक के बारे में निम्नलिखित में से क्या अवलोकित होने की सर्वाधिक संभावना है, बताइए। तो दोस्तों मैं डायरेक्ट बता देता हूँ कौन सा होगा इसमें। दोस्तों देखिए सामाजिक आर्थिक स्तर पर बुद्धि लब्धांक को प्रभावित है वो नहीं करता है, ठीक है, तो अपना इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चौबीस नंबर का प्रश्न है, अधिगम का व्यवहारिक सिद्धांत निम्न है, अधिगम का व्यवहारिक सिद्धांत निम्न है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, स्किनर का सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों थॉर्नडाइक। तीन नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा थॉर्नडाइक। छब्बीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है, तो ये होती है दोस्तों जन्म से दो वर्ष। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पावलोव ने सीखने के अनुबंधन प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन का प्रयोग करके किया था। किस पर करके किया था पावलोव ने सीखने के अनुबंधन प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों वो है कुत्ते पर किया था, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर कुत्ते पर।
अट्ठाईस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए आईसीटी का उपयोग किया जाता है। आईसीटी का जो उपयोग है वो किया जाता है दोस्तों प्रदत्त विश्लेषण में। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, सीखने के वक्र, सीखने के वक्र दोस्तों सीखने की क्रिया से होने वाली गति और प्रगति को व्यक्त करता है। ठीक है, राइट आंसर सीखने की प्रगति के सूचक हैं सीखने के वक्र, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है? तो क्या सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों वो है गृह कार्य प्रदान करना, ये इसमें सम्मिलित नहीं है, बाकी तीनों इसमें सम्मिलित हैं। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये तीस प्रश्न है वो अपन ने बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित हैं, वो पढ़ लिए हैं। अब अपन जो तीस प्रश्न पढ़ने जा रहे हैं वो होंगे दोस्तों हिंदी के, ठीक है। और देखिए इकतीस से पैंतीस प्रश्न तक आपको गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है, जो कि अपन नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों अपन महत्वपूर्ण क्या है, आप जब ये पढ़ोगे तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा क्या होगा इस प्रश्न का राइट आंसर, ठीक है। तो वो है बात कहने का तरीका, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, खामोशी ही बोलने लगती है से अभिप्राय है, खामोशी ही बोलने लगती है से अभिप्राय है, तो क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों इससे अभिप्राय हो जाएगा जब कुछ बच्चे धीरे धीरे बोलना बंद कर देते हैं तो बाकी बच्चों को पता चल जाता है कि उन्हें शांत होना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, महत्वपूर्ण शब्द है, महत्वपूर्ण शब्द है, तो इस राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है यौगिक, दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा दोस्तों बातचीत, बातचीत है, ये क्या है? ये स्त्रीलिंग शब्द है। आगे देखिए, इस सवाल का जवाब तो कोई भी शिक्षक दे सकता है, वाक्य में आए भी और तो शब्द है, भी और जो तो शब्द है वो क्या है? तो दोस्तों वो है निपात, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा निपात। छत्तीस से चालीस प्रश्न तक वापस वही है गद्यांश से संबंधित प्रश्न। देखिए, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो वो है कवित्री, तो इसमें आ, चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, इसमें लेखक के अनुसार वह पढ़ाई निरर्थक है, लेखक के अनुसार वह पढ़ाई निरर्थक है जिसका उपयोग बच्चे अपने रोजमर्रा के जीवन में न करते हों, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निवासी का बहुवचन रूप क्या होगा? निवासी का जो बहुवचन रूप है वो क्या हो जाएगा? तो दोस्तों निवासी का बहुवचन रूप हो जाएगा निवासियों। तीन।
चित्रण के लिए उपयुक्त विशेषण है वो नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सौंदर्य। दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, फर्क का समानार्थी है, फर्क का समानार्थी है तो वो क्या हो जाएगा? तो फर्क का समानार्थी हो जाएगा अंतर, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भाषा का प्राथमिक रूप है, तो भाषा का प्राथमिक रूप है वो क्या है? तो वो है दोस्तों मौखिक। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बयालीस नंबर का प्रश्न है, गणित विज्ञान सामाजिक विज्ञान की कक्षाएं एक तरह से भाषा की ही कक्षाएं हैं, इस कथन के समर्थन में कौन सा तर्क सबसे कमजोर है? गणित विज्ञान सामाजिक विज्ञान की कक्षाएं एक तरह से भाषा की ही कक्षाएं हैं, इस कथन के समर्थन में कौन सा तर्क सबसे कमजोर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है विभिन्न विषयों की अवधारणाएं किसी भाषा विशेष में बनती है, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस वाक्य में विराम चिन्ह गलत प्रयोग हुआ है? किस वाक्य में विराम चिन्ह गलत प्रयोग हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें विराम चिन्हों का प्रयोग सही नहीं हुआ है, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौवालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, कहानियां बच्चों के भाषा विकास में किस प्रकार सहायक है? तो किस प्रकार सहायक है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों देखिए, ये बच्चों की कल्पना शक्ति, सृजनात्मकता और चिंतन को बढ़ावा देती है, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तक में लोकगीतों को शामिल करने का कौन सा उद्देश्य सबसे कम महत्वपूर्ण है? तो कौन सा उद्देश्य सबसे कम महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों लोकगीतों की भाषिक विशेषताओं से परिचित होने का अवसर मुहैया कराना, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। में कौन सी शिक्षण युक्ति सबसे कम प्रभावी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दूसरों की हस्तलिखित सामग्री, पत्र आदि पढ़वाना, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लेखन कुशलता के विकास करने में सबसे महत्वपूर्ण है। लेखन कुशलता का विकास करने में सबसे महत्व कम महत्वपूर्ण है, सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है? तो सबसे कम महत्वपूर्ण है वो है दोस्तों इसमें प्रतिलिपि। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्रतिलिपि। अड़तालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती है? निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें जीवन की विभिन्न स्थितियों को साधना, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 49 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए, भाषा की प्रकृति के संबंध में कौन सा कथन है वो उचित नहीं है?
भाषा की प्रकृति के संबंध में कौन सा आ, कथन है वो उचित नहीं है? तो दोस्तों देखिए इसमें भाषा कठोरता से व्याकरणिक नियमों का अनुसरण करती है, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पचास नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए बहुभाषिक कक्षा के संदर्भ में इनमें से किस गतिविधि को सर्वाधिक उचित समझते हैं? तो कौन सी गतिविधि को सर्वाधिक उचित समझते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए हिंदी पाठों में आए चिड़िया, पुस्तक, कुओं को आपकी भाषा में क्या कहते हैं बताइए। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सॉरी इक्यावन नंबर का प्रश्न है, व्याकरण शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन है वो सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए व्याकरण शिक्षण अत्यंत आवश्यक है, ये कथन है, ये उपयुक्त वाक्यांश है तो वो कौन सा है? तो दोस्तों वो वाक्यांश है पर्वत के नीचे की जो भूमि है उसको उपत्यका बोलते हैं। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए कोई छात्र संधि बनाने में त्रुटि करता है तो इस बात का पता आप लगाएंगे। कोई छात्र संधि बनाने में त्रुटि करता है तो इस बात का पता आप कैसे लगाएंगे? तो दोस्तों वो है उपचारात्मक कार्यों से लगाएंगे। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किस परसर्ग का प्रयोग क्रमवाच्य भूतकालिक कर्ता के अतिरिक्त समुदाय के रूप में पाया जाता है? निम्न में से किस परसर्ग का प्रयोग कर्मवाच्य भूतकालिक कर्ता के अतिरिक्त संप्रदाय के रूप में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नहीं, नहीं, ठीक है। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए हवा से बातें करना मुहावरे का सही अर्थ सभी को पता होगा, वो है तेज चलना। नेक्स्ट है किस लोकोक्ति का अर्थ है बिना परिश्रम के सफलता नहीं मिलती हो, होगी? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों जिन खोजा तीन पहिया गहरे पानी बैठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए निम्न में से कौन सा विकल्प सन, इसमें देखिए निम्न में से कौन सा विकल्प है, यहाँ पर देखिए दोस्तों निम्न में से कौन सा विकल्प है वो संज्ञा आश्रित उपवाक्य का है, संज्ञा आश्रित उपवाक्य का है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों रमेश ने कहा कि संध्या को घूम, संध्या को घूमने चलें, ठीक है। आगे देखिए छोटा बन जाने की योग कला को इनमें से क्या कहते हैं? तो इनमें से क्या कहते हैं? तो दोस्तों वो है लघुकाय कहते हैं। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए हिंदी भाषा के प्रश्न पत्र।
पहाड़ों पर होने वाली बारिश का वर्णन एक अलग तरीके से किया है, आप बारिश संबंधी अपना अनुभव लिखिए। तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भाषा शिक्षण में अनिवार्य है, तो भाषा शिक्षण में अनिवार्य है तो दोस्तों वो है समग्रतावादी दृष्टिकोण। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों अपन है वो संस्कृत के जो तीस प्रश्न है वो भी कर लेते हैं फटाफट। यहाँ पे देखिए इकसठ से अड़सठ प्रश्न तक गद्यांश पर आधारित है। मुझे संस्कृत कम आती है तो आपको स्क्रीन के ऊपर है वो ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए निकृष्टतमा इति शब्दे का प्रत्यय अस्ति, बताइए कौन सा प्रत्यय है, तो इसमें तमा प्रत्यय है। नेक्स्ट है आगे देखिए महापादपा इति शब्द से समास विग्रह भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है महांत है पादपहा, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए शृण्वन्तु इति शब्दे क लकार है वचनम च भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसमें कौन सा, तो वो है लोट लकार, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें इसमें देखिए अगह मानव वातवार स्माकम समालोच्य विषय है इति वाक्य अवयव शब्द है अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है अघ है। आगे देखिए सर्वासु इति सर्वनाम शब्दे क विभक्ति प्रयुक्तम अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सप्तमी, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सुमहान इति शब्दी शब्दे क उपसर्ग अस्ति, सुमहान इति शब्दे क उपसर्ग अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है सु, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सृष्टि इति शब्दे प्रकृति प्रत्यस्तास्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सृज प्लस कृत। आगे देखिए कुसुम कोमल है इति शब्दे के समास नासिक के वर्णाः सन्ति, तो दोस्तों वो है जो जितने भी वर्ग हैं जैसे क वर्ग, च वर्ग, त वर्ग, प वर्ग जितने भी हैं इन सब के जो पांचवा नंबर का अक्षर है वो नासिक वर्ण के अंतर्गत आते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए अकारस्य उच्चारण स्थानम अस्ति, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, तो दोस्तों वो है इसमें कंठ है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए नदी शब्द से पंचमी विभक्ति एक वचने रूपम भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों इसमें नगहा, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए भूधातु लट लकार से उत्तम पुरुष से बहुवचने रूपम भविष्यति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है भवाम। आगे देखिए ईश्वराय नमः इति वाक्य प्रयुक्त भवति, सॉरी ईश्वराय नमः इति वाक्ये प्रयुक्त विभक्ति अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है चतुर्थी, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए द्विगु समासस्य उदाहरणम अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों दस पात्रम, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए विष्णु स्त्राता इति शब्दस्य संधि विच्छेद अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों विष्णु है प्लस त्राता। आगे देखिए अवतिष्ठि इति शब्दे उपसर्ग अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें अव, दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए आगे संकुधे इति शब्दे प्रत्यय अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों लेप, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मंगलवासर है आसीत रिक्त स्थानम अव्यवात पुर्यत। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों स्व है। आगे देखिए चावलों से भात पकाता है इत-, इति हिंदी वाक्य से सम्यक संस्कृत अनुवादमस्ति। तो राइट आंसर हो जाएगा वो है तंडुलान ओदनम पचती, दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्रश्न है यहाँ पे देखिए अस्मिन पद्यांश से छंद अस्ति, ऊपर वाला जो पद्यांश दे रखा है, ठीक है, इसमें कौन से, कौन सा छंद है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें छंद होगा दोस्तों उपजाति, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उपयुक्त पद्यांश है क्या अलंकार प्रयुक्त है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उत्प्रेक्षा। आगे देखिए पूर्वापरोह इति शब्दे क्या समास भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है द्वंद्व है। आगे देखिए अधिराज है इति शब्दे क्या उपसर्ग प्रयुक्त है, तो इसमें प्रयुक्त हुआ है दोस्तों अधि उपसर्ग। आगे देखिए अपना इसमें 85 नंबर प्रश्न है अवग्रहा इति पदे क्या प्रत्यय अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है लेप। आगे देखिए देवतात्मा इति शब्दे क्या संधि अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दीर्घ। नेक्स्ट इसमें देखिए अस्त्युत्तरस्याम इति शब्द से पदम विग्रह कुरु, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अस्ति प्लस उत्तर श्याम, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अपना इसमें औपचारिक अनौपचारिक वा संभाषणे एतदावश्यकम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सुत, इसमें देखिए सुक्त भाषा कौशला नाम उपयोग है, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 89 नंबर प्रश्न इसमें देखिए उपलब्ध समस्त संकेत उपयोगेन समग्र पाठ्य पाठ्यस्य व्याख्यानम एतद पक्षते, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों वो है इसमें संदर्भ, इसमें देखिए सांदर्भिक पाठ्य वस्तुतः है अवबोधनम, ठीक है, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए व्याख्यानात्मक पठने, इसमें देखिए व्याख्यानात्मक पठने एत चयन मन भवति, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए संस्कृत है वो मुझे ढंग से पढ़नी नहीं आती, आप।
ये मैंने आज आपको जो मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। और अगर आपने पिछले कई मॉडल पेपर अगर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, REET SST model paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछले मॉडल पेपरों का जो टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।